देखिए एक्सेल में हमने प्रोडक्ट को यूज़ करना सीखा था। प्रोडक्ट यानी मल्टीप्लाई करना, किस तरह से हमें कोई वैल्यूज़ दी गई है उसको मल्टीप्लाई करना है तो हम सिंपल प्रोडक्ट का फॉर्मूला लगा के यूज़ कर सकते हैं। लेकिन अगर आपके पास बड़ा डेटाबेस है और आप क्राइटेरिया के आधार पर उसमें मल्टीप्लाई करना चाहते हैं, एक एक कैटेगरी एक कंडीशन जो दे रखी है उसके आधार पर आप करना चाहते हैं, तो Dproduct को आप यूज़ कर सकते हैं। तो Dproduct को यूज़ करने के लिए हमारे पास जो फॉर्मूला है वो Dproduct के नाम से है। हमने लिखा Dproduct, यहाँ पे हमने ले लिया Dproduct. अब इसमें आपको सबसे पहले डेटाबेस पूछा जा रहा है, ये हमारा डेटाबेस है। अब हम यहाँ पे ये जानना चाहते हैं कि किसी भी नेम, यहाँ पे हमारे पास एग्जाम्पल क्या दे रखा है, हमने यहाँ पे कुछ ट्रीज के नेम लिखे हुए हैं, उनकी हाइट ये दे रखी है। हमें हाइट वाइज उनको मल्टीप्लाई करना है कि किसकी हाइट कितनी है, अलग अलग हाइट की ट्रीज यहाँ पे दी रखी है, तो उसके आधार पे हमें यहाँ पे उसका मल्टीप्लिकेशन करना है। तो हमें यहाँ पे सबसे पहले हमने डेटाबेस लिया, फील्ड में हम क्या लेंगे, हमें हाइट जाननी है तो हम हाइट वाला लेंगे। उसके बाद क्राइटेरिया ये नेम वाइज हमको उसकी हाइट का पता पड़ना चाहिए। क्लोज किया, देन एंटर। एक रैंडमली कोई नंबर आ गया यहाँ पे, हमें यहाँ पे नेम लेना है, हमने यहाँ पे लिया बनाना। लेकिन बनाना में भी हमें ग्रेटर देन टेन यानी दस से जो ऊपर है उसी की हमें जानकारी लेनी है। तो हाइट जिनकी दस से ऊपर है वो आपको मल्टीप्लाई करके बता दिया है। देखिए हमने जो क्राइटेरिया बनाया उसी के आधार पे होना चाहिए। अगर हम यहाँ पे करते हैं लेस देन टेन, तो लेस देन टेन बनाना यानी हमें यहाँ पे लेना है, जैसे हमने लिया पीच, तो यहाँ पे हो गया दो सौ सत्तर, क्योंकि पीच में जो है वो नौ यानी दस से कम है, नौ ये हो गया और सिक्स ये हो गया, तो यहाँ पे दो सौ सत्तर यानी इसने इसको नौ, फाइव और सिक्स ये तीनों मल्टीप्लाई कर दिया है। तो एक बड़ी रेंज पे से भी अगर हम चाहते हैं और अगर आप हाइट को इस तरह से न भी लें तो भी आपको आंसर रिटर्न करेगा। जैसे हमें खाली मैंगो का देखना है, हमने मैंगो का देखा, मैंगो की हाइट कितनी है, नॉर्मल जितने भी मैंगो इसमें दिखाई दे रहे हैं उन सबको इसने काउंट कर लिया। जैसे सेवन और फाइव ही है, इसने काउंट करके देख लिया। पीच का कितना है, हमने पीच को लिया, तो पीच के जितने भी ट्रीज हैं जिनकी जो हाइट दे रखी उन सभी हाइट को इसने मल्टीप्लाई करके आपको आंसर रिटर्न कर दिया। तो Dproduct का फॉर्मूला हम बहुत बड़ी रेंज पे डेटाबेस पे हम अगर यूज करना चाहें जो हमारी कंडीशन के आधार पर हो तो भी हम कर सकते हैं।